नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे बिहार में दो हज़ार इक्कीस में आने वाली वैकेंसियों के बारे में। कुछ ही दिनों के बाद नए साल का आगाज हो जाएगा। हम लोग साल दो हज़ार इक्कीस में चले जाएंगे। नए साल में बिहार में अस्थायी, नियोजित और संविदा आधारित पदों पर लाखों की संख्या में नौकरियां निकलने वाली है। आपको बता दें कि कई पदों के लिए बहाली की प्रक्रिया जारी है। नियुक्ति प्रक्रिया को आगे बढ़ाने के लिए सरकार के विभागों और कार्यालयों में रिक्त पदों का ब्यौरा जुटाया जा रहा है। नए सरकार के गठन के साथ ही अधिकारियों को रिक्त पदों को जुटाने का काम मिल गया है। प्रदेश में फिलहाल करीब दो लाख पदों पर बहाली की प्रक्रिया जारी है, जिसमें अकेले शिक्षा विभाग में सहायक प्राध्यापक और शिक्षक के डेढ़ लाख से ज़्यादा पद हैं, जिन पर नियुक्तियां होनी है। गृह विभाग के अधीन दरोगा, सार्जेंट, सहायक जेल अधीक्षक और सिपाही के हजारों पदों पर बहाली की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। लेकिन इसके साथ ही प्रदेश में दरोगा और सिपाही के दस हजार से ज़्यादा पदों के लिए आवेदन किए जा चुके हैं। इनकी जल्द ही प्रतियोगिता परीक्षा आयोजित की जाएगी। पंचायती राज, स्वास्थ्य, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग, परिवहन, नगर विकास एवं आवास, वन, पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के अधीन बहाली हो रही है। इसमें इंजीनियरिंग व पॉलिटेक्निक कॉलेज में शिक्षक और गैर शैक्षणिक पद पर भी नियुक्तियां आने वाली है। तो आइए अब सबसे पहले बात करते हैं शिक्षा विभाग के बारे में। शिक्षा विभाग में प्रारंभिक शिक्षकों के चौरानवे हजार वैकेंसियां आनी है। उसके बाद माध्यमिक, उच्च माध्यमिक शिक्षकों में तीस हजार बीस वैकेंसियां आनी है। सहायक प्राध्यापकों में छियालीस सौ अड़तीस वैकेंसी आनी है। उत्क्रमित हाई स्कूल Plus Two तैंतीस हजार पदों पर बहाली आएगी। अब बात करते हैं परिवहन विभाग की। परिवहन विभाग में प्रवर्तन अवर निरीक्षक के लिए दो सौ बारह पदों की स्वीकृति हुई है, वो अगले साल आ जाएगी। चलंत दस्ता सिपाही के लिए तेरह सौ इक्यासी पदों पर नियुक्तियां आनी है। इसके बाद हम बात करेंगे वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग। वन के क्षेत्र अधिकारियों के लिए तैंतालीस नए पदों की वैकेंसियां आनी है। उसके बाद वनपाल के लिए दो सौ छत्तीस पदों के लिए नियुक्तियां आनी है। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग की बात करें तो इसमें इंजीनियरिंग एवं पॉलिटेक्निक कॉलेज में शिक्षकों के लिए तीन हज़ार पदों की नियुक्तियां आनी है। गैर शैक्षणिक पदों के लिए पाँच हज़ार नियुक्तियां आनी है। इसके बाद हम बात करेंगे बिहार लोक सेवा आयोग की चौंसठवीं, पैंसठवीं और छियासठवीं में तेरह सौ तिरानवे पदें हैं। चौंसठवीं की अब तक इंटरव्यू हो चुका है, पैंसठवीं का मेंस होना है और छियासठवीं की पी टी हो चुकी है। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि तेरह सौ तिरानवे सीटों की यहाँ पे वैकेंसी आनी है। उसी बिहार लोक सेवा आयोग के तहत ही न्यायिक सेवा की भी दो सौ इकहत्तर पदों पर नियुक्ति आनी है। अब हम बात करेंगे गृह विभाग की। गृह विभाग में S I, sergeant व सहायक जेल अधीक्षकों की चौबीस सौ छियालीस पदों पर नियुक्तियां आनी है। इसके बाद S I में ही उन्नीस सौ अंठानवे पद हैं, सार्जेंट के लिए दो सौ पंद्रह पद है, A S I Steno के लिए एक सौ तैंतीस पद है, सिपाही के ग्यारह हजार आठ सौ अस्सी पद हैं जिनका अंतिम प्रक्रिया चल रही है उनकी बहाली की।
और एक और सिपाही के लिए ही आठ हजार चार सौ पंद्रह पदों पर बहाली की प्रक्रिया अभी शुरू हुई है। इसके बाद बात करेंगे होमगार्ड और सिपाही की, तो होमगार्ड में पाँच सौ इक्यावन पदों की बहाली आनी है। चालक सिपाही के लिए अंठानवे पदों पर बहाली आनी है। दूसरी सबसे बड़ी जो वैकेंसियां शिक्षा विभाग के बाद जो सबसे ज्यादा है वो है स्वास्थ्य विभाग के पास। स्वास्थ्य विभाग में आयुष चिकित्सकों की बत्तीस सौ सत्तर पदों की नियुक्तियां आनी है। वहीं नर्सों की बात करें तो दस हजार नर्सों की वैकेंसियां आनी है। अब हम बात करेंगे पंचायती राज विभाग की, तो पंचायती राज विभाग में अंगेक्षक की पाँच सौ नवासी पदों पर वैकेंसी आनी है। पंचायती राज विभाग के दूसरे अगर पदों की बात करें तो प्रखंड पंचायत राज पदाधिकारी के चार सौ सतहत्तर पदों पर वैकेंसी आनी है। उसमें लेखापाल, तकनीकी सहायक व विशेषज्ञों के लिए दो हज़ार पदों पर नियुक्ति आनी है। अब बात करेंगे नगर विकास एवं आवास विभाग की, तो इसमें कनीय अभियंता यानी कि इंजीनियरिंग की वैकेंसी जो आनी है वो चार सौ बयालीस पदों पर आनी है। नगर निकायों में विभिन्न पदों में पाँच सौ सीटें आने की बात कही जा रही है। और वही इंटर स्तरीय विभिन्न पदों के लिए चौदह सौ वैकेंसियों की बात करी जा रही है। तो बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहे Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।